हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी अभी मिली मौसम विभाग की जानकारी के अनुसार उत्तर प्रदेश के लिए मौसम विभाग ने खास चेतावनी जारी की है। अगले तीन दिनों में बढ़ेगा हीट वेव का ज़्यादा असर और 45 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचेगा तापमान। जी हां दोस्तों, इस बार भयंकर लू पड़ने वाली है उत्तर पूरे के पूरे उत्तर प्रदेश में और लखनऊ में भी दोस्तों भयंकर लोगों को गर्मी का असर रहने वाला, जिसकी वजह से उनको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। लखनऊ समेत उत्तर भारत में अगले तीन दिनों तक हीट वेव का असर बढ़ेगा। वहीं दोस्तों आने वाले आज से लेकर आने वाले तीन दिनों तक तेज हवाएं और गर्म हवाएं चलेगी। ऐसे में बीमार लोगों को ज़्यादा सावधानी बरतने की जरूरत है और तेज धूप और गर्म हवा की वजह से लू का भी खतरा बना रहेगा। तो किन किन जिलों के अंदर लू का खतरा बना रहेगा, कब बारिश होगी, मानसून कब आ रहा है, तो इन सब की जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको एक छोटा सा काम करना होगा, जल्दी से आपको इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करने के बाद जो पास में घंटी है इसको दबाकर इस ऑल पे जरूर से क्लिक कर देना। इतना करने के बाद नीचे कमेंट जाना है और यहाँ पे अपने जिले और अपने गांव का नाम जरूर से लिख देना, ताकि आपके गांव में और आपके जिले में जब भी बारिश संबंधी, मौसम संबंधी कुछ भी जानकारी हो तो उन सब की जानकारी मैं आप तक आसानी से पहुंचा पाऊँ। तो अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के सभी जिलों के मौसम की जानकारी की। तो उत्तर प्रदेश में जहां कुछ दिनों तक मौसम कूल कूल हो रहा था, वहीं अब एक बार फिर से गर्मी पूरे प्रदेश में अपने आगोश में ले लेने को तैयार है। एक बार फिर से सूरज अपने तेवर दिखाने को तैयार है। मौसम विभाग के पूर्व अनुमान पर गौर करते हुए अगले तीन दिनों तक यानी कल से लेकर आने वाले चार दिनों तक के समय में प्रदेश के कई जगहों पर लू चलने का अलर्ट जारी कर दिया गया है। और दिन के तापमान की बात करें तो इसमें भी भयंकर वृद्धि हो सकती है। आंचलिक मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार इस लू का तपन दोस्तों आने वाले 21 मई से पूरे यूपी के जनजीवन पर थोड़ा राहत मिल सकती है। वहीं दोस्तों कल की बात करें तो एक हिमालय क्षेत्र में एक नया पश्चिमी विक्षोभ एक्टिव हो सकता है और फिर आगे यही 21 मई को एक पूरी यूपी में बारिश व गरज चमक के साथ बौछारें का कारण बन सकता है। वहीं दोस्तों कल की बात करें तो लखनऊ में आज आसमान साफ रह सकता है और लखनऊ में आज न्यूनतम तापमान सत्ताईस डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहने के आसार जताए जा रहे हैं। वहीं उत्तर प्रदेश में गर्मी का कहर अपने चरम पर है। सुबह से लेकर रात तक लोगों को भीषण गर्मी का एहसास करना पड़ रहा है। चिलचिलाती गर्मी की वजह से आलम यह है कि लोग दिन के समय अपने घरों में कैद होने पर मजबूर हैं। भीषण गर्मी की वजह से बीमारियां भी बढ़ती जा रही हैं। लोग बुखार, दस्त, डायरिया, पेट दर्द जैसी बीमारियों से ग्रसित हैं। मौसम विभाग की माने तो उत्तर प्रदेश में लू चलने का दौर अब शुरू होने वाला है। बताया जा रहा है कि दोस्तों आने वाले दो से तीन दिनों तक प्रदेश में लू चलने की संभावना जताई जा रही है। वहीं एक दिन पहले दोस्तों कल एक पश्चिमी और पूरी उत्तर प्रदेश में मौसम शुष्क रहने की संभावना है। वहीं मौसम विभाग के पूर्व अनुमान के अनुसार उत्तर प्रदेश में दोस्तों आज पश्चिमी और पूर्वी क्षेत्र में मौसम शुष्क रहने के आसार हैं। इसी के साथ ही दोनों ही हिस्सों में कहीं कहीं पर लू चलने की संभावना जताई है। वहीं दोस्तों बांदा, चित्रकूट, कौशाम्बी, प्रयागराज, फतेहपुर, प्रतापगढ़, मथुरा, आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, इटावा, औरैया, जालौन, हमीरपुर, महोबा और झांसी में उष्ण लहर यानी लू चलने की संभावना जताई गई है। वहीं दोस्तों परसों में यहाँ पे उत्तर प्रदेश में मौसम शुष्क रहने के आसार हैं। इस दौरान 25 से लेकर 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने की संभावना जताई जा रही है। साथ ही पश्चिमी और पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ जगहों पर गर्म हवा चल सकती है। ऐसे में दोस्तों आने वाले दो दिनों बाद उत्तर प्रदेश में मौसम साफ रहने वाला है। इस दौरान दोपहर के समय तेज धूप हो सकती है, लेकिन दोनों हिस्सों में कुछ जगहों पर 25 से लेकर 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चल सकती हैं। इतना ही नहीं, पूरी और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कुछ जगहों पर लू भी चल सकती हैं। वहीं उत्तर प्रदेश के कुछ जगहों पर तापमान, अधिकतम तापमान की बात करें तो जहां जगहों पर 40 डिग्री सेल्सियस से पार चला गया है। वहीं प्रदेश में सर्वाधिक गर्म जगह मथुरा रहा है। मथुरा का अधिकतम तापमान चवालीस डिग्री सेल्सियस तक जहां पहुंचा, वहीं कानपुर का अधिकतम तापमान तैंतालीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। कन्नौज में अधिकतम तापमान बयालीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। वहीं आगरा में अधिकतम तापमान चवालीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। फिरोजाबाद में अधिकतम तापमान चवालीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। यूपी में इन जिलों में लू का प्रकोप रहेगा। तो आईएमडी के मुताबिक जिन जगहों पर लू से लोगों को परेशान करे वो जगह और तारीख इस प्रकार से मैं आपको बता देता हूँ। आगरा में दोस्तों आज से लेकर आने वाले तीन दिनों तक और अलीगढ़ में यहाँ पे परसों से लू चलने की संभावना जताई जा रही है। अयोध्या में भी दोस्तों कल और परसों यहाँ पे और आजमगढ़ में भी कल और परसों लू चलने की संभावना है। बागपत में भी दोस्तों कल से लू चलेगी। बलिया में भी दोस्तों यहाँ पे कल और परसों लू चलने की संभावना जताई जा रही है। बांदा में भी दोस्तों कल और आज और परसों भी लू चल सकती है। बाराबंकी में दोस्तों भयंकर लू चलेगी और यहाँ पे कल और परसों से लू चलनी स्टार्ट हो जाएगी। वहीं भदोही में भी दोस्तों कल और परसों लू चलनी स्टार्ट हो गई हो जाएगी। चित्रकूट में भी दोस्तों कल और परसों से लू चलने की संभावना है। इटावा में भी दोस्तों आज से लू चलनी स्टार्ट हो गई है। वहीं गाजियाबाद में भी दोस्तों कल से लू चलनी स्टार्ट होने की संभावना है। गाजीपुर में भी कल और परसों से यहाँ पे लू स्टार्ट हो जाएगी। वहीं गोरखपुर में भी कल और परसों से लू चलने की संभावना जताई जा रही है। हमीरपुर की बात करें तो हमीरपुर में भी दोस्तों आज से लेकर आने वाले तीन दिनों तक लगातार तीन से चार दिन तक लगातार लू चलेगी। झांसी में भी दोस्तों आज से लेकर आने वाले तीन दिनों तक भयंकर लू चलने की संभावना है। कानपुर में भी दोस्तों आ, कल से लेकर आने वाले तीन दिनों तक लू चलेगी। नोएडा में भी दोस्तों कल से लू चलने की संभावना जताई जा रही है। प्रयागराज में भी यहाँ पे कल से लेकर आने वाले तीन से चार दिनों तक लू चलेगी। वाराणसी में भी दोस्तों कल से लेकर आने वाले तीन चार तीन से चार दिनों तक लू चलने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। वहीं उत्तर प्रदेश के तापमान चवालीस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गए हैं और दिन और रात के तापमान में उमस भी बढ़ गई है। वहीं हवा बिल्कुल भी नहीं चल रही है और न्यूनतम तापमान भी लगातार बढ़ोतरी हो रही है। पूरे प्रदेश का अधिकतम तापमान चौवालीस डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान सत्ताईस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया, जो कि अपने सामान्य से दो से तीन डिग्री सेल्सियस अधिक है। लखनऊ मौसम केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश ने बताया कि फिलहाल अभी गर्मी से कोई राहत मिलती हुई नजर नहीं आ रही है, बल्कि एक दो दिन में तापमान में अभी और बढ़ोतरी होगी। इसके लिए लोगों को तैयार रहना चाहिए, सावधान रहना चाहिए और आज भी यहाँ पे लू चल सकती है। मौसम वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश ने बताया कि पूरे पूरे प्रदेश में आगरा ऐसा जिला है जो एक दिन में सबसे गर्म जिला रहा है और यहाँ का अधिकतम तापमान चौवालीस डिग्री सेल्सियस तक चला गया, जबकि न्यूनतम तापमान सत्ताईस से अट्ठाईस डिग्री के करीब है। वहीं लखनऊ मौसम केंद्र की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक लखनऊ का आज अधिकतम तापमान बयालीस डिग्री सेल्सियस जबकि न्यूनतम तापमान सत्ताईस डिग्री सेल्सियस रहेगा। बाराबंकी, हरदोई, कानपुर शहर, कानपुर देहात, लखीमपुर खीरी, गोरखपुर, वाराणसी समेत बलिया, चूर्क और बहराइच और प्रयागराज का न्यूनतम तापमान तेईस डिग्री सेल्सियस से लेकर चौबीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा, जबकि इन जिलों का अधिकतम तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस लेकर बयालीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का पूर्वानुमान है। फतेहपुर, बांदा, सुल्तानपुर, फैजाबाद, फुर्सतगंज, गाजीपुर, फतेहगढ़, बस्ती, झांसी, उरई, हमीरपुर का न्यूनतम तापमान बीस डिग्री सेल्सियस से लेकर तेईस डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का पूर्वानुमान है। वहीं अधिकतम तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस से लेकर इकतालीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना जताई जा रही है। वहीं बरेली, शाहजहांपुर, नजीबाबाद, मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर, मेरठ, आगरा, अलीगढ़, बुलंदशहर, इटावा में न्यूनतम तापमान बाईस से चौबीस डिग्री सेल्सियस जबकि अधिकतम तापमान तैंतालीस से चौवालीस डिग्री सेल्सियस के बीच रह सकता है।